हेलो एवरीवन, कैसे आप सब लोग? तो आप जैसे देख सकते हो कि आज हम एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट देने वाला हूँ मैं आपको, सिर्फ एक सिंगल कंसेप्ट दूंगा इस वीडियो में, जो कि आपका होगा कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। इसके चांसेस बड़े हैं कि आपका दो MCQs पे आ जाएं। इट इज़, आप देख सकते हो कि ये टॉपिक आपका सिलेबस में नहीं है, लेकिन ये फाइनल अकाउंट में आता है और ये न्यूमेरिक बेस्ड MCQ आने के चांसेस है। जब आप इस MCQ को देखोगे तो आपको खुद लगेगा कि हाँ, इसका आना बनता है। तभी मैंने सोचा कि इसकी एक सेपरेट वीडियो बनाई जाए और एक कंसेप्ट देना है तो छोटी सी वीडियो रहेगी। इसके बाद हमारी नेक्स्ट वीडियो मैं बता देता हूँ, हमारी final accounts के MCQ पे रहेगी, जो आपका 2020 रहता है। उसके बाद आपकी नेक्स्ट वीडियो मैं आपको गारंटी देता हूँ आपकी कंप्यूटर की लेक्चर की है, क्योंकि बड़े से स्टूडेंट्स कहते हैं सर आपकी कंप्यूटर का लेक्चर नहीं आ रहा बड़ी देर से, तो वो आप सभी को पता है कि हमने प्रोबेबिलिटी टॉपिक पकड़ा हुआ था। अब पहला फ़र्ज़ बनता है कि उसे ख़त्म किया जाए, उसे बीच में नहीं छोड़ सकता था मैं। तो प्रोबेबिलिटी वाला टॉपिक भी आप देख लें, आपको वीडियोस में मिल जाएगी। हमने उस पर चार वीडियो बनाई है। तो नेक्स्ट टारगेट मैं बता देता हूँ कंप्यूटर का रहेगा। चलो तो आज का पहले हम कोट पढ़ लेते हैं। तो आज का कोट कह रहा है, self confidence is the foundation of all great success and achievement. अगर आप अपनी लाइफ में कोई भी सक्सेस या अचीवमेंट पाना चाहते हो तो आत्मविश्वास होना चाहिए आप पे। अगर आपके अंदर अपने लिए विश्वास है तो आप कोई भी सक्सेस अचीव कर सकते हो। तो जैसे मोदी जी बोलते हैं, आत्मनिर्भर बनो, अपने में आत्मविश्वास लाओ, तो ज़रूर लाओ और अपनी जीवन की सभी सफलताओं को पालो। तो चलो आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। तो आप ये स्क्रीन पे देख सकते हो the formula of cost of goods sold. ये दो फॉर्मूले हैं, ये दो आप याद कर लीजिए। मैं इसे आपको प्रूव करके भी बताऊंगा कि ये फॉर्मूला बना कैसे, ठीक है। जैसे कि आप वर्ड पढ़ सकते हो, किसका फॉर्मूला हम कर रहे हैं, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, ठीक है। कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड का मीनिंग क्या हो गया, आप सभी सिंपल सा इसका मीनिंग निकाल सकते हो। कॉस्ट का मतलब है कीमत, उन गुड्स की गुड्स की कीमत जो आपने बेचे हैं, ठीक है। एक होता है सेल, जो सेल होता है वो क्या होता है, उसमें आपका प्रॉफिट इंक्लूडेड होता है। उसमें आपका क्या होता है, प्रॉफिट इंक्लूडेड होता है। कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड में आपका प्रॉफिट नॉट इंक्लूडेड होगा, क्योंकि आपने उसकी कीमत बतानी है कि आपको कितने का पड़ा था और सेल हो गया आपने उसको कितने का बेचा है। आपने चिप्स आप बेचते हो, आपका चिप्स का काम है, तो आपकी लेस की चिप्स आती है आठ रुपए की आपको पड़ती है, तो वो आपका हो गया कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। लेकिन आप उसे दस रुपए की बेचते हो तो वो आपकी होगी सेल, कॉस्ट ऑफ सेल बोल सकते हो आप उसे, ठीक है।
तो ये चीज़ याद रखना, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड है आपका आठ रुपये, तो सेल आपकी है टेन। कॉस्ट ऑफ सेल नहीं बोल सकते उसे, सिंपल सेल बोलोगे आप, सॉरी। सेल आपकी टेन है और cost of goods sold eight है, जितने की आपको वो सामान पड़ा है। तो अब इसके मैंने दो फॉर्मूले बनाए हैं, इसको मैं प्रूव करके भी बताऊंगा ये फॉर्मूले बने कैसे हैं। आप इसे याद कर लें ये दो फॉर्मूले। तो आप देख सकते हो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड का मैंने पहला फॉर्मूला लिखा है, सेल्स में से मैं अपना जीपी माइनस कर दूंगा। आपको क्वेश्चन में दिया होगा, अब जीपी आपको क्वेश्चन में दिया होगा लेकिन दो तरीके से दिया होगा। एक दिया होगा जीपी ऑन कॉस्ट, इतने तो सभी मुझे लगता है कि आप सभी का इतना लेवल तो है ही है कि आप इसे समझ सको जो मैं अभी समझाने लगा हूँ। और दो तरीके से दिया होता है GP on sale. 90% chances हैं कि आपको जीपी जो है, ग्रॉस प्रॉफिट जो है, वो आपको परसेंटेज में दिया होगा। परसेंटेज आप मीनिंग समझते हो कि जैसे 10% 20%, उन्होंने बोला 10% ऑन कॉस्ट, 10% ऑन कॉस्ट, तो आपने कॉस्ट का 10% लेना होता है, इसका ये मतलब होता है। अगर उन्होंने लिखा 10% ऑन सेल, तो आपने सेल का 10% लेना है, मतलब ये जो आपका सेल है उसका आपने 10% लेना है। सिर्फ ये दो डिफरेंस है, वो आपके क्वेश्चन पे डिपेंड रहेगा। अभी मैं आपको क्वेश्चन आगे सॉल्व करके भी बताऊंगा कि कैसे करना है। कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड पे आपने एक, अगर आपको ऑन कॉस्ट दिया होगा तो आपने कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड पे लेना है। ये दो डिफरेंस है बस, और थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स इस यही है और कुछ कॉम्प्लिकेटेड नहीं है इस फॉर्मूले में। फिर अब हम दूसरा फॉर्मूला पढ़ते हैं। Cost of goods sold is also equal to, cost of goods sold is also equal to opening stock plus purchases plus direct expenses minus closing stock. आपने उसमें से क्लोजिंग स्टॉक माइनस कर देना है। ओपनिंग स्टॉक में परचेजेस प्लस करो, डायरेक्ट एक्सपेंसेस प्लस करो और क्लोजिंग स्टॉक को माइनस कर दो, तो आपका आंसर आ जाएगा कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। अब मैं इसे प्रूव करके बताता हूँ। आगे बढ़ते हैं। मैंने एक क्वेश्चन लिया हुआ है, ये है आपका question, determine the gross profit. तो इसमें आपको ट्रेडिंग अकाउंट तो बनाना आ गया, पिछली वीडियो में हमने सिखाया था थर्सडे वाली वीडियो में। तो उसमें कैसे हमने ग्रॉस प्रॉफिट कैसे फाइंड आउट करना होता है, जितने भी आपकी ये परचेजेस हैं, पहले आपका ओपनिंग स्टॉक आता है ट्रेडिंग में, मतलब आपने एक तरह का ट्रेडिंग अकाउंट बनाना है। ओपनिंग स्टॉक आपने इधर डेबिट कर दिया, क्लोजिंग स्टॉक आपका किस तरफ आता है, इस तरफ आता है। परचेजेस आपने इधर लिख दी, कैरेज ऑन परचेज इसके नीचे आ जाएगा, ठीक है, ये आ गया। कैरेज ऑन सेल आपका प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में आता है, तो मैं इसे कट कर देता हूँ। रेंट ऑफिस आपका प्रॉफिट एंड लॉस में आएगा क्योंकि ये फैक्ट्री का खर्चा थोड़ी है, तो इसे भी मैं कट कर देता हूँ, इसका कोई काम नहीं है। और सेल आपने इधर लिख दी।
ये आपने डाल दी। फिर आपने डेबिट और क्रेडिट का टोटल किया, क्रेडिट आपकी बड़ी आई, क्रेडिट जब आपकी बड़ी आ गई उसमें से डेबिट का टोटल माइनस कर दिया, इतना टोटल ये माइनस कर दिया, और ये आपका आ गया बैलेंसिंग फिगर, ये आपका आ गया ग्रॉस प्रॉफिट, ये आपका क्या आ गया, ग्रॉस प्रॉफिट। अब मैंने आपको प्रूव करना है कि हमने जो ऊपर दो फॉर्मूले किए कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड के, ठीक है। कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड हमारा पहला फॉर्मूले के अकॉर्डिंग क्या था, सेल में से जीपी माइनस कर लो तो आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। करके देखो, सेल्स में से जीपी माइनस, तो आपकी सेल है फोर्टीन लाख सेवन थाउजेंड, ठीक है। मैं थोड़ा सा इधर से रेज कर देता हूँ। सेल है आपकी fourteen lakh seven thousand, fourteen lakh seven thousand से आपने ग्रॉस प्रॉफिट माइनस करना है फाइव लाख फोर्टीन थाउजेंड, आपका आंसर कितना आ गया, eight lakh ninety three thousand. कितना आंसर आ गया, एट लाख नाइन्टी थ्री थाउजेंड, ठीक है। ये आपके फर्स्ट फॉर्मूले के अकॉर्डिंग था। फर्स्ट फॉर्मूला तो हमने पहले का प्रूव कर दिया कि कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड कैसे निकाला जाएगा, सेल्स में से आप अपना प्रॉफिट माइनस कर दो तो आपका कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड आ जाएगा, ठीक है। जैसे मैंने एग्जांपल ली थी कि आपकी आठ रुपए की आपको चिप्स पड़ती है, आप दस रुपए की बेचते हो, तो दस में से आपने दो रुपये प्रॉफिट माइनस किए तो आपकी कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड आ गई आठ रुपये। तो ये पहला फॉर्मूला तो सिंपल था। अब मैं सेकंड फॉर्मूला प्रूव करके बताता हूँ। सेकंड फॉर्मूले में हमने किया था opening stock plus purchases plus direct expenses. Direct expenses बड़ी तरह के होते हैं, हमने पिछली वीडियो में बताए थे। जो फैक्ट्री के एक्सपेंसेस होते हैं वो आपके कहलाते हैं डायरेक्ट एक्सपेंसेस। इन तीनों का आप प्लस करो, उसमें से आपने क्या माइनस करना है, क्लोजिंग स्टॉक माइनस करना है। तो हम करते हैं, मैं इसे पहले इरेज कर लेता हूँ। ओपनिंग स्टॉक है आपका दो लाख, परचेजेज है आपकी आठ लाख पचास हज़ार, दो लाख प्लस आठ लाख पचास हज़ार आपका हो गया दस लाख पचास हज़ार, प्लस ट्वेंटी थ्री थाउजेंड आपका हो गया कैरेज ऑन परचेज। माइनस करना है आपने, आपने इसमें से माइनस करना है one lakh eighty thousand. One lakh eighty thousand जब आपने माइनस किया तो उसका आंसर भी आपका क्या आता है, eight, eight lakh ninety three thousand. और जब आपने सेल्स और ग्रॉस प्रॉफिट को भी माइनस किया था तब भी आपका आंसर क्या आया था, eight lakh ninety three thousand. तो इससे आपका प्रूफ हो जाता है, आपके दो फॉर्मूले हैं, opening stock plus purchases plus direct expenses, minus कर दो ये क्लोजिंग स्टॉक तो आपका कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड निकलेगा। ये दूसरा मेथड है, सेल्स में से ग्रॉस प्रॉफिट माइनस कर दो तो आपका कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड निकल जाएगा। अब बात बनती है क्वेश्चन कैसा आएगा पेपर में, तो पेपर में क्वेश्चन आएगा कुछ इस तरह का।
Calculate net sale and gross profit from the following information. उन्होंने क्या बोला, क्या कैलकुलेट करना है, नेट सेल या gross profit and gross profit sorry from the following information. आपको इसमें कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड निकाल के दी है, लेकिन फॉर्मूला उसी का लगना है। कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड के दो फॉर्मूले होते हैं, हमें इसमें पता चलता है कि आपका फर्स्ट फॉर्मूला ही काम आएगा, क्योंकि इसमें ओपनिंग स्टॉक, क्लोजिंग स्टॉक वगैरह तो दिया ही नहीं हुआ, तो उस फॉर्मूले का कोई काम ही नहीं है। मैं पहला फॉर्मूला लिख लेता हूँ, cost of goods sold, C O G S उसी को बोलते हैं, is equal to sales minus G P. ठीक है, उन्होंने कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड दे दिया है, तो मैं कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड की जगह कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड की वैल्यू डाल देता हूँ, दो लाख चार और पाँच। अब उन्होंने ग्रॉस प्रॉफिट की क्या बात की है, ट्वेंटी परसेंट ऑन सेल है, ऑन सेल है तो मैं सेल को क्या ले लेता हूं, let let the sale of the firm be X, firm की सेल को मैंने ले लिया एक्स, माइनस ग्रॉस प्रॉफिट कितना है, twenty percent of X. Gross profit कितना है, twenty percent of X. X मैंने इधर लिख दिया, सॉरी जगह कम पड़ गई है। आपकी क्या इक्वेशन बन गई, मैं फिर से लिख देता हूं एक बारी। आपकी इक्वेशन बनी है, आपकी जो इक्वेशन बनी है वो बनी है two lakh is equal to X minus twenty percent of X. ये बनी है आपकी इक्वेशन। ठीक है, अब आप इसे सॉल्व कर सकते हो। आपने इसमें x की वैल्यू निकालनी है। x की वैल्यू कैसे निकलेगी, डिनोमिनेटर है वन इसका, तो इसको हंड्रेड बनाने के लिए हम क्या करेंगे, हंड्रेड से मल्टीप्लाई और ऊपर वाले को भी हंड्रेड से कर देंगे, तो आपका आंसर इधर बन जाता है two lakh is equal to hundred X में से ट्वेंटी एक्स काटे तो एट्टी एक्स, एट्टी एक्स को आपने हंड्रेड से डिवाइड कर दिया। ठीक है, हंड्रेड इधर डिवाइड हो रहा है, उधर आके क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई, एट्टी इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, उधर आके क्या हो जाएगा डिवाइड। तो हम इधर इसको लिख सकते हैं two lakh into hundred divided by eighty is equal to X. ठीक है, ये आपका आ गया एक्स। अब इसको आप सॉल्व कर लें, जीरो जीरो कैंसिल, फाइव ज़ार फोर ज़ार फोर वन ज़ार, और ये आपका आता है फिफ्टी थाउजेंड ज़ार। फिफ्टी थाउजेंड को जब आप मल्टीप्लाई करोगे फाइव से तो आपका आंसर आता है two lakh fifty thousand. Two lakh fifty thousand आपका क्या आ गया, एक्स। एक्स आपने क्या लिया था, नेट सेल। तो इससे आपको क्या पता चलता है, आपकी नेट सेल कितनी आ गई, two lakh fifty thousand. Gross profit कितना आएगा, twenty percent of net sale, twenty percent of net sale आपकी आई है टू लाख फिफ्टी थाउजेंड। तो इसका आंसर आपका आता है, अ, ढाई लाख का बीस परसेंट आपका हो गया पचास हज़ार, ग्रॉस प्रॉफिट आपका आ गया पचास हज़ार। अब आप इससे चेक भी कर सकते हो, ढाई लाख में से पचास हज़ार काटे तो दो लाख ही बनता है कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, इसका मतलब हमारा आंसर ठीक है। तो ऐसा क्वेश्चन आपको पेपर में आएगा, find out the net sale या find out the gross profit आपको निकालने को दे दिया जाएगा, और ये दो फॉर्मूले हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कैलकुलेट ग्रॉस प्रॉफिट। उन्होंने बोला ग्रॉस प्रॉफिट निकालो, इसमें भी टोटल परचेजेस दी हैं, रिटर्न आउटवर्ड दिया है। रिटर्न आउटवर्ड क्या होता है, परचेज रिटर्न ही होता है। तो आठ लाख में से मैं बीस हज़ार काट लेता हूँ पहले ही, तो वो आपकी आ जाएंगी परचेजेस। टोटल परचेजेस कितनी है, सात लाख अस्सी हज़ार की। टोटल परचेजेस कितनी है, सात लाख अस्सी हज़ार की। डायरेक्ट एक्सपेंसेस उन्होंने दे दिए हैं साठ हज़ार। Two by third of the goods are sold, मतलब दो बाय तीन हिस्सा ही हमने गुड्स का बेचा है, वन बाय थर्ड हमारा बच गया है। कितने का बेचा है हमने उसे, छः लाख दस हज़ार, आर सोल्ड फॉर छः लाख दस हज़ार। तो ये आपकी सेल होगी। सेल आपकी कितनी हुई है, छः लाख दस हज़ार की। चलो बेट, फिर करते हैं स्टार्ट। इसमें आपके दोनों फॉर्मूले यूज होते हैं। तो पहले देख लेते हैं, इधर मैंने इधर सॉल्व करके रखा है। पहले हमने किया cost of goods sold. Cost of goods sold का जो दूसरा फॉर्मूला था वो क्या था, opening stock plus purchases plus direct expenses minus closing stock. लेकिन जब आपको ओपनिंग स्टॉक और क्लोजिंग स्टॉक नहीं दिया, आपने उसमें एज्यूम करना होता है दे आर निल, उनकी वैल्यू निल है, मतलब ओपनिंग स्टॉक और क्लोजिंग स्टॉक कुछ नहीं है। तो इधर मैंने लिख दिया total purchases minus return outward. तो आप इधर देख सकते हो मैंने पहले ही पीछे कर दिया था सात लाख अस्सी हज़ार इसे। क्या कर दिया था मैंने पहले ही इसे, आठ लाख में से बीस हज़ार माइनस किए थे सात लाख अस्सी हज़ार, और डायरेक्ट एक्सपेंसेस हमने सिक्सटी थाउजेंड इसमें प्लस किए तो आठ लाख चालीस हज़ार बन गया। कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड कितनी है, आठ लाख चालीस हज़ार। लेकिन उन्होंने क्या बोला, आपने two by third of goods ही बेचे हैं, तो आठ लाख चालीस हज़ार का आपने सामान खरीदा था, ठीक है। आप इसे बोल सकते हो या कॉस्ट ऑफ गुड्स परचेज भी बोल सकते हो आप, जितना आपने खरीदा था। इसमें क्लोजिंग स्टॉक की इतनी बात नहीं हो रही। आपने बेचा कितना, टू बाई थर्ड, तो मैं आठ लाख चालीस हज़ार का टू बाई थर्ड करता हूँ तो आपका आंसर आता है पाँच लाख साठ हज़ार। कॉस्ट कितनी है, पाँच लाख साठ हज़ार।
बेचा कितने का आपने? छः लाख दस हज़ार। तो प्रॉफिट कितने का हो गया? पचास हज़ार का। तो ग्रॉस प्रॉफिट कितना आ गया? पचास हज़ार। ये फॉर्मूला आपका फ़र्स्ट वाला ही है, बस आपने उसको ट्रांसपोर्ट कर दिया इधर से, ठीक है। Cost of goods sold is equal to sales minus GP, तो कॉस्ट ऑफ़ गुड्स सोल्ड उधर प्लस हो रहा होता है तो इधर आके हमने माइनस कर दिया, तो आपका आंसर आ गया पचास हज़ार। तो आज का कंसेप्ट मेरा इतना ही था। ये आपके लिए एक प्रैक्टिस का एक क्वेश्चन दे रहा हूँ मैं, इसका कमेंट सेक्शन में आप आंसर लिख देना। थोड़ा सा समझा देता हूँ। इसमें मैंने बस हल्की सी चेंज लाई है। क्या चेंज लाया है? Twenty percent on cost, twenty percent on cost. बाकी मेरा फ़र्स्ट क्वेश्चन की तरह ही है। तो आपने कॉस्ट ऑफ़ गुड्स सोल्ड को एक्स ले लेना है, सेल को आपने नाइन लाख ले लेना है और जीपी को आपने ले लेना है ट्वेंटी परसेंट ऑफ़ एक्स। तो मैं इसकी इक्वेशन बना के बता देता हूँ। X is equal to nine lakh minus twenty percent of X. अब आपने इसको सॉल्व करना है और कुछ नहीं करना, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। वो एक्स आपका क्या आएगा? कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, फिर उसका बीस परसेंट ले लेना, वो आपका जीपी है और उसे आप कमेंट सेक्शन में लिख देना। Okay, thank you, have a good day. हमने सोचा था कि ये वीडियो थोड़ी छोटी बनेगी, फिर भी बहुत बड़ी बन ही गई है। एक सिंपल सा कंसेप्ट ही देना था, इसके आने के बड़े ज़्यादा चांसेस मैं फिर से बता रहा हूँ। और जिन्होंने हमें अभी तक ज्वाइन नहीं किया वो ज्वाइन कर लें और टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर लें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और नेक्स्ट वीडियो हमारी MCQ पे है, उसके बाद कंप्यूटर है, इतनी मैं श्योरिटी ज़रूर देता हूँ। मेरा जो इसके अगले का अगला नेक्स्ट के नेक्स्ट वीडियो होगी मेरी, वो आपकी computer lecture है। Okay, thank you, have a good day.